देखिए इस वीडियो में हम Swagger पढ़ने जा रहे हैं Swagger इस्तमाल होता है for documentation of APIs हो सकता है कि आपकी जो APIs हैं आपको किसी को देनी हो कि sir आपको information देनी है कि sir कैसे काम करती है आपकी APIs front end developers को देनी पर सकती हैं किसी third party को देनी पर सकती हैं तो उनको कैसे पता चलेगा कि यह API क्या करती है और मैं क्या request parameter दूँ क्या path parameter दूँ क्या headers दूँ कैसे पता चलेगा Swagger की help से पता चलेगा आप Swagger की help से एक UI बना सकते हैं ठीक है और उस UI में लिख सकते हैं कि sir देखिए यह API यह काम करती है request parameter में यह चीज़े जाती है path parameters में यह चीज़े जाती है body यह जाती है फलान डिमकाना सब कुछ लिख सकते हैं किसी भी API के बारे में चले यह स्टार्ट करता है Swagger को पढ़ने से पहले एक term है open API specification इसका मतलब जान लेते हैं sir open मतलब open source API का मतलब पता है अपने को specification का मतलब के specification का मतलब है formal detailed information about something यहाँ पर वो something क्या है API है तो open API specification का मतलब है कि API को detail में दिखाने का तरीका कि sir इसका HTTP verb क्या है request params क्या है path params क्या है body अगर है तो उसका format क्या है API करती क्या है ठीक है तो open API specification describe the standardized format कि sir standard है किसी भी API को दरशाने का standard set कर दिया है तो sir swagger क्या है swagger एक tool है क्या है एक swagger tool है implement करने का किसको implement करने का open API specification को सही बात है open API specification को कब कभी OASB बोल दिया जाता है यह क्या information आधी जंता क्या करती है lecture पढ़ाने start कर देती है swagger पढ़ाने start कर देती है पता है नहीं swagger है क्या open API क्या है कुछ नहीं पता बस call लिखना शुरू कर दिया अरे पहले यह तो समझ लो कि sir जो कर रहे हैं उसका मतलब क्या है लिखा हुए sir swagger is an open source framework used for designing, building, documenting and consuming restful APIs it provides a standardized way to describe the structure making it easier for developers to understand, integrate and consume the API वो ही लिखा हुए है पर जो मैंने भी बता है आपको ठीक है तो हमें पता चल गया है कि swagger क्या होता है हमें पता चल गया है कि open API specification क्या है अब एक और चीज है spring fox spring fox के एक java की library है जिससे की आप spring boot में swagger इस्तमाल कर सकते हो ठीक है यह automatically, यह automatically documentation generate कर देता है आपके लिए आपको कुछ करने की जरूत नहीं है हाथ पे हाथ रखके बैठ जाईए spring fox आपके लिए सब कुछ काम कर देगा ठीक है जो dependency है जिसका हम इस्तमाल कर सकते है to use spring fox वो है spring fox boot starter ठीक है यह कहा है dependency है to quickly set up spring fox अपने spring boot project के अंदर ठीक है अब इतक हमने तीन चीज बढ़ लिए कि स्टेंडर्ड तरीका है किसी भी API को दर्शाने का फिर हमने देखा कि स्टेंडर्ड को इंप्लिमेंट करना है अपने को किसमे spring boot में तो कैसे करेंगे spring fox की help से करेंगी इसकी एक dependency है मेवन की dependency है spring fox boot starter इसको अपनी pom.examl में चिपका देंगे अपने सुनदर हातों से तो सब चल जाएगा सर कुछ करने के हमें जरूत नहीं है automatically सभी controllers सभी APIs ये सब अपने आप ही कर देगा जितने भी controllers है जितनी भी APIs है सब को देखेगा और automatically documentation generate कर देगा अब चौती चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुनिये spring dock open API कह रहा है कि सुनिये ध्यान सुनिये मेरी बात spring dock open API जो है न वो alternate है किसका spring fox का scene कुछ ऐसा है कि जो latest specification चल रहा है ठीक है वो है open API 3 तो ये latest version के लिए अलग से बना दिया कि सर अगर आपको 3 version 3 के साथ काम करना है तो आप use कर सकते है spring dock open API का भी spring fox का भी कर सकते है लेकिन आप spring dock open API का भी इस्तमाल कर सकते है similarly इसकी भी एक dependency है ध्यान से देखे spring dock open API UI ठीक है सर तो दो dependency हम डाल सकते है spring fox की डाल सकते है या फिर spring dock open API की difference क्या है दोनों में वो देखते हैं अब तो difference देखने जा रहे है spring fox and spring dock open API के बीच में सबसे पहले देखते है versioning sir open API के version पर दोनों चीज़ में difference है spring fox जो है वो दोनों version को support करता है 2 को भी and 3 को भी लेकिन spring dock open API जो है वो latest को ही support करता है यानि की थरी को फिर बात करें performance की तो spring dock open API की अच्छी performance है in comparison to spring fox क्योंकि latest है औविस्सी बात है और reason की अच्छी performance का कि sir active development चल रहा है थीक है नया है तो active development चल रहा है spring fox more mature है लेकिन फिलहाल जो है उसमें development कम होने लगा है तो कहानी का सार यह है कि sir हम जो है न वो spring dock open API इस्तमाल करेंगे यानि कि यह जो सामने dependency लिखी है आपने spring boot project के अंदर डाल देंगे that's it तो sir intelligent खोल लेते है फटा-फट से तो intelligent में जाते है और चुपका देते है dependency को ठीक है sir यह मैंने paste कर दिया है that's it मेवन reload कर लेता हूँ यहां से आप देखे मैं कुछ नहीं करता हूँ मैंने और कुछ नहीं करता हूँ just dependency add करी है यहां से मैं इसको run कर देता हूँ और मैं जाता हूँ इस URL पर तो अपना मन चाहा ब्राउजर खोलेंगे और उसमें पेस्ट कर देंगे लोकल होस्ट असी कैसी जो कि पोर्ट है हमारा ठीक है swagger UI then index.html देख रहा हूँ यह UI जो है automatically generate हो गया है sir हमने तो कुछ किया भी नहीं है तो आप देख सकते हो मैंने कुछ नहीं किया है ठीक है मैंने just dependency add करी है and automatically यह सब चीज generate करती है swagger ने ठीक किस चीज़ा क्या मतलब हम देखेंगे लेकिन देखने सब्सक्राइब चल रहा है कि देखे इसने controllers जो है वो scan कर लिया annotations user controller उसमें 3 APIs journal entry controller उसमें कितनी APIs है 5 APIs है public control में 3 APIs admin control में 3 APIs सब इसने scan कर लिया है and उनकी information दे दिया कि get कौन सी है put कौन सी है delete कौन सी है अगर हम इसको expand करता हूँ तो यहाँ पर देखे parameters की information आजएगी ठीक है यह सब देखेंगे अभी देरे-देरे springdoc.swagger uipath is equal to जैसे हमने अगर slash docs लिखा then हमें यह पूरा लिखने की जरूत नहीं है ठीक है directly as c slash docs लिख देजे ठीक है सर कोई दिखेंगे तो आज बात नहीं है अब behind the scene क्या हो रहा है वो देख लेते हैं कि इसने यह UI जो है वो generate किया कैसे ओके देखें होता क्या है कि हम एक और API access कर सकते हैं अगर मैं वापस से जाता हूँ यहाँ पर मिलता हूँ slash v3 slash api docs आप देखें यह क्या JSON आगे जेसन ठीक है मैंने extension डाउनलोड नहीं कर रखा है इसलिए थोड़ी गंदे लिख रही है देखने में एक pretty JSON करके extension आथा वो डाउनलोड कर सकते हैं तो यह सुन्दर लगेगी देखने में लेकिन सरी है क्या वो ही लिखावा मैंने कि जो endpoint है ना प्रोवाइट करता है JSON representation ठीक है of API's documentation किसी भी API को यह JSON में दिखा देता है endpoint और यह JSON जो है वो यूज कर लिया जाता है so एगर UI के द्वारा to create its HTML अगर आप देखूगे देखो public login की information यहाँ पर दे रखे इसने ठीक है सारी information जो है वो यहाँ से उठाता है और उसके corresponding तो देखो यह रह हमारी API documentation का title है हम कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर server list है अभी localhost 80 क्यासी है अगर मेरे को यहाँ पर कुछ add करना है तो वो भी कर सकते हैं काम कैसे करता है जैसे मैंने आपको बता है हमारी Spring Boot application को scan करता है for arrest controllers ठीक है annotation टूड लेता है और फिर उसके corresponding documentation generate कर देता है और यह वो classes को भी ढूणता है जो कि entity classes होती है हमारी या फिर response body होती है जैसे कि अगर मैं जाता हूँ देखो scroll down करते हो तो देखो schema जा रहा है journal entry, object ID, user ID, object ID तो इसने गलती से ले लिया है इसको हम customize कर सकते हैं लेकिन देखो इसने automatically scan कर दिया इन सब सीजों ठीक है तो सर अब start करने जा रहे है हम code लिखना कोड में करेंगे क्या लेकिन सर कस्तामाइजेशन करेंगे अब जैसे यह लिखा हुआ है इसको change कर सकते हैं servers की list है इसको change कर सकते हैं यहां पर मैं हिरोकु का URL डाल सकता हूं सर अगर हिरोकु से ही चलानी हो सारी URL सी नीचे वाली है ना यहां पर चला सकते हो किसी भी देखरो try it out करके जैसे postman में hit करते हैं ऐसे यहां पर भी कर सकते हैं इनके नाम change कर सकते हो अगर मैं देखूँ journal ID यहां पर मैं token देता हूं हमने देखा postman में हम यहां पर token देते हैं body के अंदर header के अंदर यहां पर मैं कुछ नहीं देख पा रहा ऐसा कुछ लिखा हूँ है नहीं तो वो सब चीज़े add करनी पड़े ही तो वही हम करने जा रहे है customization ठीक है तो उसके लिए code लिखना पड़ेगा थोड़ा सा ठीक है सर तो कहानी का सार यह है कि सब automate हो जाएगा लेकिन कुछ चीज़े add करनी है कुछ चीज़े modify करनी है आपको तो आपको करना पड़ेगा आपको code लिखना पड़ेगा अपने हाथों से और सर आज के टाइम में 2024 में कुछ याद करने के जरूतनी है अपनी customization को chat GPT को बताईए कि सर मेरे को ये चीज़ करनी है वो आपको बताईए कैसे करना है याद करके क्या करोगे याद करोगे फिर सोच के लिखोगे ऐसा करना है documentation search करोगे है सर चैट GPT से लिखवाईए आपके जो कलीक से वो आगे निकल जाएंगे आप वो काम कर रहे है पांच मिट में आप कर रहो पांच घंटे में समझ रहो बात को चैट GPT को जाज़दा यूज़ करिए ठीक है सर तो चलिए मेरे को ये हटाना है सर आपको क्या करना पड़ेगा मैं बतायता हूँ जैसे हमने config लिखी थी redis config spring security config उसी तरह से एक configuration class बना देते हैं हम swagger config that's it ठीक है और सभी को close कर देते हैं close other tabs इसको भी minimize कर लेते हैं view appearance enter presentation mode थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में ठीक है okay मैंने theme change कर दिया थोड़ा बैटर लग रहा है atom करके theme आती है वो मैंने apply कर दिया इसको annotate करेंगे configuration से configuration लिख दिया है तो एक bean बनाते है public open API my custom कुछ भी लिख दीजे सर क्या फरक पड़ता है और bean annotate कर दीजे that's it return new open API .info यहाँ पर डालेंगे अच्छा comment करते हैं लोग कि सर complete end to end live project बनवाईए सर यह क्या हलव बनवा रहा हुआ है यह जर्नल एप बना रहे हैं क्या हलवा है यह भी तो प्रोजेक्ट हिया है टाइटल हो गया है description कुछ भी डाल दीजे by wipul ठीक है इतना ही छोड़ देता है ठीक है आप सोच रहे होंगे कि यह क्या लिखा हुआ है स्टाइटिक मैंने बताया था आपको कि यही API को इस्तमाल करता है स्वैगर अगर कोई दूसरी API है जो कि आपको जेसन दे सकती है जो कि हमारे किसमें नहीं है तो हम यहाँ पर डाल सकते हों अगेन इन्होंने फिर से लिखा है कि कहां से जेसन इसको मिली है जिसके help से इसने पूरा UI बनाया है वह यहाँ पर इसने लिखा हुआ है यह description हो गया यह हो गया title एंड यह हो गया servers okay ठीक है अब देखिए माल लेते हैं मेरे को पता करना है कि यार इसमें नया server कैसे डालों पहला तरीका क्या है पहला तरीका है कि सर मैं खुद से ट्राय करूंगा chat gpd से पूछ लूँगा वो बता देगा ठीक है काम ऐसे होता है कुछ भी अगर आपको जिग्यासा उठ रही अंदर से कि सर यह कैसे होगा वो कैसे होगा चैट gpd से पूछिए सर लेकिन फिलाल में वता जाता है तो आपको देख रहे हो हम क्या कर रहे थे अभी information के बात कर रहे थे dot info इसको हम अलग line में ले ले लेता है information अब लेता है servers ऐसे यहाँ पर डाल दीजिए list of servers new server swagger wala dot url पहले तो यही डाल देते है लोकल होस्ट असी क्यासी description कुछ भी सर लोकल डाल दीजिए that's it and a code server दे दीजिए जैसे माल लेते है production का है आपका यहाँ पर आपने कुछ लिखा हूँ है मैं लिख लेता हूं चलो 802 और यहाँ पर डाल देता हूं live यह error इसलिए दे रहा है क्योंकि इसको list चाहिए हमने comma separated डाल दी है तो यहाँ पर list.off इस्तमाल कर लेते हैं that's it यह फिर arrays.aslist ठीक है sir that's it और कुछ करने के आवशकता नहीं है stop and return करते हैं अब देखेगा यहाँ पर जो है न अच्छा list.off में issue आ रहा है हाँ आएगा भी क्योंकि हमने जो java का version select किया था ना starting में व अब दो चेज़ आएंगी 8081 8082 that's it ठीक है कोई rocket science नहीं है रोते नहीं है चलाया sir देखो आ गया 8081 यह आ गया अगर माल लेते है मैंने live select किया ठीक है try it out किया तो यह base domain जाएगा अगर यह select करके कोई सभी मैं end point चलाता हूं try it out करता हूं तो कौन सा base domain यूज होगा 8081 वाला ठीक है देखींगे अब ठीक है sir ओके यह तो हो गई कि हाँ उपर उपड़ से कि हाँ सब यह सब चीज़ जो है वो चेंज करनी है आप अब आते हैं actual apis पर सबसे पहले देखते हैं user controller लिख वह यह अच्छा नहीं लग रहा मेरे को लिखना है user apis तो कैसे कर सकता हूं यूजर कंट्रोलर अच्छा यह उठाया इसने इसका नाम रख दिया यूजर कंट्रोलर ठीक है चतुर यूजर है यूजर हाइफन कंट्रोल डाल दिया हूं लेकिन मेरे को खुझ से लिखना है कुछ तो क्या लिख सकता हूं मैं tag करके एक annotation है नाम दे दीजे user apis that's it और करते हैं इस annotation में हम एक और property set कर सकते हैं description अभी दिमाग में कुछ नहीं आ रहा है लेकिन मैं आप लिखता हूं user related apis बहुत obvious हो जाएगा देख लेते हैं क्या यूज करना चाहिए अपने को अच्छा यह क्या है read update and delete user क्योंकि हमने देखा यहां पर update कर रहे हैं user को delete कर रहे है ठीक है चलाया control R reload कर लिया description भी आके है ओके चली अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है हमने यह सब सीख लिया अभी क्या है यह API है क्या API है क्या पूरा endpoint user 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 सबसे पहला step क्या होता है जैसे माल लीजे बंदा पहली बार देख रहा है हमारी journal application को इसको पहली बार करते हैं एक user create किया जाता है तो हम क्या करेंगे sign up करेंगे ठीक है public controller इसको change कर सकते है sign up है login है health check मैं try करता हूं try it out ठीक है execute किया मैंने okay आ गया code दिखा दिए इसने कि 200 है response body में okay आ रहा है देख जो postman काम कर रहा था यह भी कर रहा है कुछ headers आने है response में वह भी दिखा रहा अच्छा यहर पहली बार जब बंदा आएगा तो हम उसको दिखा रहे है user API तो confused ना हो जाएगा तो confused हो सकता है तो इससे बढ़िया क्या है public controller को ऊपर डाल देते हैं कि पहली बार आ रहे हो आप चली health check तो चला लो कम से कम आप तो public control में जाएगा वो फटा फट से health check देख आप का मतलब है एक controller group ठीक है एक controller group ठीक है sir मैं क्या करता हूं सेम काम सभी controller में कर लेता हूं admin controller लिख लेता है यहाँ पर लिखेंगे admin APIs description को मारिये गोली अभी के लिए and similarly journal entry controller पर जाते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं जर्नल ठीक है tag कर दिया है अच्छा यह controller जो है वो tag लगा दिया है उस पर याद हम जैसे notes लिखते हैं ठीक है notes को में tag लगा देते हैं कि यह क्या है यह office related है personal है ऐसे मान सकते हैं ठीक है तो इस controller पर हमने tag लगा दिया है public APIs अब जाते हैं swagger config में अब ध्यान से देखेगा यहाँ प स्कैन करेगा यह मेरा question आपसे दिख लेते हैं सबसे पहले erase dot as list होगी ठीक है और list है क्योंकि ठीक है तो new tag name हमें चाहिए मान लेते है public controller तो जो नाम यहाँ पर रखा है आपने ठीक है वही नाम यहाँ पर जाएगा लिख लेते हैं चलो okay लिख दिया मैंने that's it और कुछ नह तो हम क्या करते हैं न हम क्या करते हैं okay को replace कर देता है public API से अब देखें रिरोल देते हैं ठीक है इसको भी refresh करता है अब देखें सबसे पहले public API आ गई है user API आ गई है journal API आ गई है admin API आ गई है देख रहो उसने दुबारा से नहीं डाली public API लेकिन वह scan करने गया सब कुछ सेपरेटेड यहीं पर देते हैं ठीक है ताकि हम ओड्रिंग जो है मैनुली कर पाएं सबसे पहले क्या public API आइज है then obviously बंदा जब new ad हो जाएगा ठीक है तब वो लॉग इन करेगा और फिर ग्रीटिंग्स वगएरा चेक करेगा कि हाँ भी hi hello है तो second जो होगा वो क्या होगा user APIs then entry get कर सकता है delete कर सकता है new entry कर सकता है ठीक है तो क्या होगा journal APIs एंड फिर last में डाल देते हैं क्या admin APIs okay admin APIs restart करते हैं reload करते हैं अब देखे admin APIs आ गई है user APIs आ गई है public APIs आ गई है अब देखे हमने करतों दिया है लेकिन लेकिन custom ordering हो नहीं रही है ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंने अभी documentation चेक करी Swagger UI के latest versions में से custom ordering की functionality हटा दी गई है ठीक है तो इसको मारी गोली ओके चलिए ordering तो अलाओ नहीं करता है public EPS में जाते हैं sign up पर जाते हैं अब यहां पर लिखा हुआ है request body कैसी है यह ऐसी बोल रहा है कि request body जोगी न वो इस तरह की होगी लेकिन अपने को पता है ऐसी तो नहीं है हमें तो sign up करना है that's it अगर मैं postman खोलूं and sign up पे क्लिक करते हैं तो दो बोडी के अंदर क्या है username जा रहा है password जा रहा है email जा रहा है email के ऊपर भी क्या है condition है अगर sentiment analysis true करना है आपको तभी email जो है वो आपको भेजना है लेकिन सर यहां पर यहां पर इसने इस सब कैसे लिख दिया बताइए इसने क्या किया सर यह गया public controller में इसने check करी API कौन सी है sign up है इसने user में गया यह और as it is डाल दिया समझ रहा हो इसी लिए इसी लिए मैं आपको शायद किसी lecture में आया भी था इसी लिए देखरो यहां पर warning आ रही है character replace कर दीजिए with persistent entity को with a simple pojo या फिर dto object ठीक है pojo तो समय में आता है plain old java object dto मतलब data transfer object मतलब यह just class होगी इसमें कोई business logic नहीं होगा business logic in the sense यहां पर हमने जैसे कर रखा है कि यह क्या है indexing है और यह क्या है एक entity class है यानि कि db से related है यह सब चीजे नहीं होनी चाहिए यानि कि वो जो class होगी वो transfer करेगी data ठीक है खुद में से इस entity तक समझ रहे हो तो एक काम करते हैं चलिए यहां पर एक package बना लेता है जर्णल एप dto करके यहां पर बना लेते हैं क्या user हमें क्या कैची है username email sentiment analysis password यह चार्च यह चीज है हमें ठीक है that's it public control में यहां पर user हम use करेंगे कुन से वाला डीटियो वाला यहां से हमने select कर लिया डीटियो वाला ओके अब यह save new user तो भाई कई बार यूज हो रहा है तीन बार यूज हो रहा है देखा मैंने three usages हैं तो इसको change नहीं करेंगे क्योंकि मुझे swagger पढ़ाना है यह बगवास नहीं बतानी मेरे को ठीक है तो मैं एक नए user कर लेता हूं और यहां पर new user बेज देता हूं ठीक है and new user dot set email user dot get email getter setter है नहीं तो एक काम कर लेते हैं data all arcs constructor no arcs constructor ठीक है user dot get email new user dot set name ठीक है new user dot get password and new user dot set sentiment analysis ठीक है अब देखे अगर मैं चलाता हूं इसको ठीक है इसको कमिट नहीं करूंगा मैं तो एक example दे रहा हूं जस्त आपको ठीक है हो सकता है कुछ mistakes हूं जस्त में एक example दे रहा हूं एक काम और कर लेते हैं इसको refractor करके user DTO डाल लेता है user DTO to avoid confusion ठीक है I think swagger भी confuse हो रहा है इसलिए वह उल्टा सीधा जो है result दे रहा था ठीक है अब refresh करते हैं इस्तिल वर्क नहीं कर रहा है तो एक काम करता हूं मैं intelligent का तो कोई issue नहीं होना चीए वैसे इस्तिल मैं एक बार refresh कर लेता हूं invalidate and restart मैं इसको भी बंद करता हूं एक दूसरा browser open करता हूं इसको start करता हूं अब चेक करते हैं क्या होता है भाई public APIs थी हमारी और कौन सी थी sign up थी हाँ अब ठीक है तो cash का issue हो रहा था कुछ intelligence idea फिर अपने browser side तो देख रहा हूं अब ठीक है तो इसी वाजा से हमें DTO यूज करना चाहिए दोनों चीज़ें direct expose भी नहीं करना चाहिए हमें entity class को ठीक है और यहां पर भी आपने देखी लिया कि फायदा क्या है एंड आप यहां पर भी annotation यूज कर सकते हो ठीक है not empty करके ठीक है यूजर नेम में और password में ठीक है सर तो आप देखते हैं यहां पर मैं try it out पर click करता हूं ठीक है password यह सब बटाईए थोड़ा कम करते है email और sentiment analysis नाम बताईए सर अपना क्या है bob करके नाम है आपका मान लेते ह और password भी क्या है BOP है मान लेते है ठीक है execute किया code आ गया है 200 हाँ postman से भी check कर लिया हम कुछ भेज नहीं रहे है just 200 आ गया है and अगर मैं same username password का feed से भेज देता हूं तब भी हम असल में कुछ करनी रहे है मैं आपको दिखा देता हूं code में जाके ठीक है तब भी exception आ जाएगा हम कुछ खास करनी रहे है देख रहे हो set password save करनी की try करी और duplicate किया गया वह अलग बात है ठीक हम swagger सीखना है हमने swagger का देख लिया कि हम कैसे change कर सकते हैं चीजों को यह चीज़े क्या है automatic है okay ठीक है जैसे पहले थी body आप यहां से reset कर सकते हैं okay then cancel that's it अच्छा एक और चीज है आ and as you can see here यहां पर देख रहो इसने यह भी देख लिया कि कौन सी क्या है mandatory है हमने not blank कर रखा था तो इसने red mark भी कर दिया है यहां पर और एक और चीज़ दिखाता हूं देखो email पर मैंने किया है यहां पर सिर्फ string आ रहा है लिखा हुआ इसको मैं change कर सकता हूं अपने according यहां यहां पर मैं text लिख सकता हूं कि सर मेरे को यह text चाहिए जैसे कि माल लेता है कि username में users username डाल दिया मैंने that's it तो अगर मैं देखूं यहां पर string के साथ the users username भी आ रहा है ठीक है नीचे आ रहा है schemas के अंदर यहां पर दिखा रहा है ओके तो class के अंदर पोजो class के अंदर आप schema annotation भी इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है भी तो bob नामक एक user जो है वो बन चुका है sign up हमने कर लिया है अच्छी ब बोई डाल रखी है हम ज्यादा कुछ चेंज तो करेंगी नहीं आपर क्योंकि हम swagger प्रने आए ना कि पूरी कहानी तो try it out पर click करते हैं यहां पर मैं क्या करता हूं username and password को छोड़ कर सब कुछ में हटा देता हूं not required है सब ठीक है अब देखे एंड यहां पर भी bob लिखा execute कि यहां मैंने ठीक है तो यह क्या दे रहा है इंकरेक्ट यूजर नेम पासवर्ड दे रहा है सा अच्छा क्योंकि हमने email डाल दिया है ना हमें तो यूजर नेम डालना था ना क्या कर रहे हो सरा बोलते कुछ नहीं हो मैं गलत काम कर रहा हूं bob bob ठीक है अब ठीक है response body में दोकन इस्तमाल करोगे ठीक है इसको copy कर लेता है copy कर लिया okay अब जाते हैं किसमें माल लेते हैं मेरे को क्या करना है मेरे को सारी जर्णल एंट्रीज देखनी है यहां पर जाते है अब देखो एक और चीज है यहां पर मैं पता नहीं कर पा रहा हूं कि यह API कर दीगया है यह API क्या कर रहती है API कर रहती है समझ रहे हो बात को तो पहले यह चीज कर लेते हैं change कि at least मेरे को बता सुल जाए कि हाँ यह वाली API क्या काम करती है ठीक है सर तो अब मैं स्टार्टिंग से बता रहा हूं हमने क्या कर लिया है सबसे पहले हमने क्या क्या है है फिर हमने sign up किया फिर हमने login किया login से हमें एक token मिल गया है ठीक है लेकिन यहां पर देख रहा हूं यहां पर क्या confusion create हो रहा है पता नहीं चल रहा है सर यह कून सी पर क्या काम करती है थोड़ी सी मैं information डालना चाह रहा हूं कोई दिक्कत नहीं सर बहुत easy काम है आपको क्या करना है जिस भी API प प्रवाल इंडिशन से सारे ठीक है summary get all journal entries of a user restart करते हैं and इसको करते हैं reload देख रहे हो यहां पर लिखा गया है get all journal entries of a user similarly हम सब के साथ कर सकते हैं okay expand करते हैं try it out पर क्लिक करते हैं अब देखें यहां पर तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा request parameter वगेरा पात parameter वगेरा कुछ नहीं है आपे ठीक है क्या भेजना है सर बताइए सर यहां पर हमें token भेजना है अच्छा लेकिन यहां पर तो कुछ ही नहीं सर भेजने के लिए कि header है header का answer by default यह समझ नहीं पाया यहां पर हमने कहीं लिखा नहीं है तो यह समझ नहीं पाया तो हमें manually लिखना पड़ेगा अगर request header होता annotation तो यह समझ में आ जाता इसको तो तो automatically हो जाता था तो हमें कुछ करने की ज़रूत ही नहीं थी लेकिन हम यूज कर रहे है क्या spring security ठीक है तो वहां से वह authorized होता है सबसे पहले तो आपको क्या करना है ना मैं बता देता हूं आप जाइए swagger config में एंड यहां पर इसको बता दीजे कि सर मैं spring security में तो यहां पर हम करेंगे dot components new components add security schemas अब यह as it is डाल देना है जो मैं डाल रहा हूं यहां पर तो सर सभी APIs में add हो जाएगी header field कैसे मैं बताता हूं यह मैंने documentation से ही उठाया है याद करने की जुरत नहीं है add security item फ़लाइंड हमका ना फिर components फ़लाइंड हमका यह सब add कर दिया मैंने बहुत च्छी बात है restart कर दीजिए इसको refresh कीजिए ठीक है हो गया यहां पर सब में देख रहे हो अब यह क्लिक कर रहा हूं तो देख रहो यह क्या मांग रहा है यह header मांग रहा है मेंसे यहां पर header डालते है header एक बार postman से copy कर लेते हैं पूरा और यहां पर paste कर देते हैं authorized पर क्लिक किया close कर दिया ठीक है अब देख रहे हो लॉगड आ गया सब कहां आपने login कर लिया एक तरह से ठीक है अब मैं जर्नल पर जाता हूं और इसको execute कर देता हूं write out execute 404 आया है क्यों आया देख लेते हैं अगर मैं copy करता हूं मैं समझ गया क्यों है वैसे और यहां पर get all पर click करते हैं और यहां पर token भेजते हैं send करते है 404 आ रहा है अच्छा 404 यह नहीं कि है नहीं सर है नहीं आप एक काम करिए आप login कराईए ना विपल से login कराईए यह बॉब के entries ही नहीं तो क्या दिखाऊ गए इसलिए 404 आ रहा है copy कीजे ठीक है और फिट से क्या करिए इसको logout करिए and then दुबार से करिए क्लोज करिए दुबार एक्जीक्यूट करिए इसको आगे ना इंट्रीज सारी इंट्रीज आ गई लगए तो एक बार फिर से स्टार्टिंग से कर लेता है इसको पहले logout करिए यहां से ठीक है अब लॉगिन कर लीजे है ना ग्लोबली लॉगिन हो जाएगा ऑथराइज क्लोज एंड फिर यहां पर एक्सिक्यूट करिए इसको आगया ठीक है तो सर्क कोई दिक्केत नहीं हुए हमने ग्लोबली इस कथा से एड कर दिया है हेडर को ठीक है अगर हम यहां पर दे ठीक है सर कुछ नहीं है कुछ भी चीज़ें आपको करवानी है डॉक्यमेंडेशन चेक करें अपनी रिक्वार्मेंट के अकोर्डिंग ठीक है ठीक है सर तो हमने यह देख लिया है अब एक और एक्जामपल देख लेते हैं जहाँ पर हम पाथ परामीटर में चीज़ें बह यहाँ पर माई आईडी भेज रहा हूं ठीक है ओके जैसे माल लीजे अगर मैं यूजर विपूल की बात करूं विपूल की बात करते हैं तो जर्नल एंट्री में गए देखे यह आईडी मैं एक बार कोपी कर लेता हूं तो देखें यहाँ पर मैं आईडी पास किया और जर यहाँ पर यहाँ पर डीबी खोलना पड़ा क्योंकि जब हम गैट ओल चला रहे थे तो देखो यहाँ पर आईडी नहीं दिख रही है ताइम स्टैंप एंड डेट दिख रहा है बाई डीफॉल्ट जो है स्प्रिंग बूट इसको क्या कर ले रहा है ताइम स्टैंप एंड डेट में कनवर्ट कर दे रहा है तो इसलिए तो गेट आईडी इस मेरे को डीबी खोलना पड़ा ओके वह तो ठीक है चलो आपने डीबी खोल लिया और महां से गॉपी कर लिया लेकिन सर यहाँ पर कैसे पेस्ट करूं इसको यह बताईए यहाँ पर इसके लिए मैं बताता ठीक है जैसे हमने object id लिखा हुआ है इसको string करिए अब string करेंगे तो errors आईएंगी क्योंकि हमने अपने methods उसी तरह से बना रखें कि object id ले वो तो कोई दिक्केत नहीं सर mongodb समझदार है object id object id is equal to new object id और इसके अंदर दे दीजे my id जहाँ आप my id इस्तमाल कर रहे थे एक और दो दो जगह वहाँ पर object id इस्तमाल कर लिजे object id इस्तमाल कर लिजे that's it और कुछ करने के जरूत नहीं है तो देख रहे हो स्वैगर को काम करवाने के लिए हम good practices कर रहे हैं समझ रहे हो जो हमने code में भसट मचा रखी थी कुछ भी use कर रखा था वो अब हम सुधार रहे हैं कि sir direct मैंने सुनार cloud वाले lecture में बताया था आपक इसे ही किया मैंने अब देखेगा जर्नल आईडी पर क्लिक करते हैं देखो यहां पर अब हम डारेक्ट जो है वो माई आईडी दे सकते हैं ओके पेस्ट किया एक्जीक्यूट किया forbidden आ रहा है I think logout हो गया कि हाँ लोगाउट हो गया तो login कर लेता है पॉस्क्में से कर लेता है फटा-फट से यह टोकन उठा लेता है अथ्राइज क्लोज एंड एंड एक्जीक्यूट देखे सर बहुत ही खुशी की बात है कि हमारा चल गया है सब कुछ ठीक है तो हमने पाथ परम देख लिया है रिक्वेस्ट बॉड़ी देख लिया है एडर भी देख लिया है सिमि हमने description यहां पर ढाल दिया यह सब हमने देख लिया है बहुत-बहुत शुक्री है आपका वीडियो देखने का कुछ भी HELP मीली हो तो consider subscribing प्लीज कंसिडर सब्सक्राइबिंग बहुत मेनज जाती है इन वीडियोज करने में एडिट करने में ठीक है मैनेज करने में बहुत मेनज आती है फ्री में रख रहा हूं जस्त आपको सब्सक्राइब करना है लाइक करना और कमेंट करना है कि सर कैसी लगी आपको यह वीडिय था जो कि हमने देखा भी सुनार क्यूब वाली वीडियो में वह लग बात है कि आपने नहीं किया ठीक है अगर आपने कर लिया था रीफ्रेक्टर अपना कोड तो बहुत ही बढ़िया आपको बहुत कम चेंजिस करने की आवशकता रही होगी इस वीडियो में हमने पॉम.xml में वह डिपेंडेंसी डाल दी ठीक है चलने लगा था फिर हमने थोड़ी बहुत कस्तमाइजेशन करें जैसे कि नामकरण चेंज कर दिया API का description चेंज कर दिया क्योंकि हमने request body में entity डाली होई थी हमने DTO बनाया उसको हमने request header की functionality एड़ करी हमने ये भी देखा क्योंकि हम object id यूज कर रहे थे पहले हमें यूज करनी थी id तो हमने string कर लिया ठीक है ताकि swagger उसको समझ ले सही से ठीक है यह जो मैंने code किया है वो github पर डाल दूँगा मैं आप चेक कर सकते हो कोई दिक्यत वाली बात नहीं है ठीक है आपके लिए homework है कि सारी API आपको सुन्दर करनी है अभी क्या हर जगा हमने entity class घुशा रखी है हर एक request body में आपको DTO डालनी है ठीक है जहां जहां हमने path parameter में object ID डाल रखे जैसे कि हमने नेक्स्ट वीडियो में बहुत बहुत शुक्री आपका वीडियो देखने कंसेटर सब्सक्राइबिंग कंसेटर लाइकिंग और लिंक्डिन पर शेयर करिये सर ठीक है तभी motivation मिलेगी मेरको यह best course बना रहा हूं मैं लोग 30,000 रुपे ले रहे हैं जनता से बेवकूफ बना आपको सब्सक्राइब लाइक कमेंट वगेरा यह सब चीज़े कर देनी और कुछ नहीं करना ओके धन्यवाद झाल झाल थाइब इस सुआने जस्टर वाइक है । झाल